नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे youtube channel में। दोस्तों मैं हूं मनोज और आज दोस्तों मैं आपके लिए लेके आया हूं vegetable dragon roll की recipe और vegetable dragon roll कैसे बनता है वो बताऊंगा इस वीडियो में। चलो तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं।
Dragon roll बनाने के लिए सबसे पहले दोस्तों आपने आधा कप यहाँ पे मैदा ले लेना है और आधा कप आपने यहाँ पे Cornflower ले लेना है। इसको अच्छी तरीके से मिक्स करना है और मिक्स करते समय एक चीज़ का ध्यान रखें, इसमें दाने न रहे, पानी बिल्कुल कम डालिए पहले, बाद में पानी इसमें बराबर रखें। इसका जो बैटन है ये ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। अगर ज़्यादा गाढ़ा होगा तो ये मोटा रहेगा और ज़्यादा पतला होगा तो ये फट जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपने नॉन स्टिक पैन ले लेना है और इसको बिल्कुल चारों साइड से गर्म कर देना। इस तरीके से मैंने गर्म कर दिया है। और उसके बाद आपने एक करछी से या कटोरी की इससे जो Cornflower का बैटन बनाया है इसको एक साइड पे डाल के इसको चारों तरफ इसको फैलाना है। इस तरीके से ये मैंने फैला दिया है इस तरीके से। और इसको स्लो गैस में आपने इसमें स्लो फ्लेम रखनी है। अगर आप फास्ट रखोगे तो ये जल जाएगा नीचे से। तो इसको स्लो गैस में आपने चारों साइड से इसको थोड़ा हल्का आंच में पकाना है। ये आप देख सकते हो मैं हल्की आंच में बिल्कुल रखा हुआ है। अब ये साइड साइड से आपने जहाँ से नहीं पकेगा वहाँ से आपने नॉन स्टिक पैन फ्लेम के ऊपर करना और ये दोनों साइड से बिल्कुल बराबर पक जाएगा। और जो साइड में लगा होगा वो एक नाइफ से निकाल दें ताकि वो निकालने में आपको आसानी हो। ये देखो आप spring roll का जो मैंने पटरा मारा था ये बिल्कुल अपने आप ही छूट गया है नॉन स्टिक पैन से। अब आपने नीचे डस्टिंग पे Cornflower मारना है थोड़ा सा, और Cornflower इसलिए मारा ताकि वो नीचे चिपके ना, इस तरीके से आपने। और ऊपर से भी थोड़ा सा Cornflower जो है डस्टिंग कर लेना है ताकि आप दूसरा जो पतरा बनाओगे वो चिपकेगा नहीं एक दूसरे के साथ में। इस तरीके से आपने मार देना। ये दूसरा पतरा मैं बना रहा हूँ, इसको भी इसी तरीके से बनाना। हमने स्लो गैस रखनी है, अगर आप फास्ट रखोगे तो वो जल जाएगा। स्लो इसमें बनाना है आपने। ये मैंने दूसरा भी बना दिया है और Cornflower रखा मैंने उसके ऊपर भी। उसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है, थोड़ा Dragon Roll की Stuffing के लिए दोस्तों सबसे पहले हमें थोड़ा सा हरा प्याज कटा हुआ, पालक चाहिए बारीक कटा हुआ, अदरक बारीक कटा हुआ, शिमला मिर्च बारीक कटी हुई मेरे पास रेड कलर की है। और ये दोस्तों मैंने कॉर्न ले लिए है और हरा धनिया बारीक कटा हुआ, Amul cheese ग्रेट किया हुआ, ये मैंने ग्रेट किया हुआ ऑलरेडी। और ये दोस्तों मैंने यहाँ पे पनीर ग्रेट किया हुआ। ये ब्रेड क्रम्ब है, अगर आपके पास ब्रेड क्रम्ब नहीं है तो आप ब्रेड को सुखा के भी बना सकते हो, white pepper और नमक। ये दोस्तों मैंने इसका मीज़ा करके रखा हुआ है और ये दोस्तों ऑर्गेनो थोड़ा सा मैंने रखा हुआ है। इसके बाद दोस्तों मैं एक कढ़ाई लूँगा, कढ़ाई में तेल डालूँगा और कढ़ाई को बिल्कुल गर्म कर लूँगा।
ये दोस्तों इस तरीके से आपने भी कढ़ाई गरम करनी है स्लो इसमें। अभी आपको इसमें तेल थोड़ा ज़्यादा लग रहा हो ना, मैं इसको तेल को रिमूव कर दूंगा कढ़ाई से। ये मैंने तेल को कढ़ाई से रिमूव कर दिया है। अब बिल्कुल एक चम्मच तेल है मेरी कढ़ाई में। अब दोस्तों सबसे पहले मैं इसमें अदरक डालूंगा। ये मैंने अदरक डाल दिया है। इसको थोड़ा सा भून लेंगे, इस तरीके से भूनेंगे इसको। उसके बाद दोस्तों आपने इसमें शिमला मिर्च डाल देनी है जो कटी हुई होगी। उसके बाद दोस्तों आपने इसमें कॉर्न को ऐड करना है और ध्यान रहे दोस्तों कॉर्न को थोड़ा ज़्यादा भुने ताकि कॉर्न कच्चा ना रहे। इस तरीके से आपने कॉर्न भुनने के बाद दोस्तों आपने इसमें पालक ऐड करना है। आप ये वाला पालक भी ये यूज़ कर सकते हो और अगर आप थिक पेस्ट भी बनाओगे तो भी अच्छा रहेगा, पर लेकिन ये वाला जो मैंने पालक कटिंग किया हुआ ये बेस्ट होता है Dragon Roll के लिए। उसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ पे जो पनीर ग्रेट किया हुआ था ये पनीर मैं ऐड कर लूँगा इसमें, और जो Amul cheese मैंने ग्रेट किया हुआ था ये भी ऐड कर लूँगा और इसको थोड़ी देर तक इसको भूनता रहूँगा। ये मेल्ट हो गया है। नमक डालूँगा दोस्तों स्वाद अनुसार, आप भी अपने हिसाब से डालिए। white pepper डालूँगा मैं यहाँ पे थोड़ा सा और इसको भून लूँगा अच्छे तरीके से। और इसका भी धीरे धीरे कलर बहुत ही अच्छा आने लग गया है। आगे आपको पूरा वीडियो में कलर इसका दिख जाएगा, कितना अच्छा कलर आएगा इसका। तो इस तरीके से आपने भी भूनना। इसके बाद दोस्तों आपने इसमें हरा धनिया ऐड करना है और हरा धनिया के बाद दोस्तों आपने इसको ज़्यादा टॉस या फ्राई नहीं करना है, नहीं तो हरा धनिया का जो कलर होता है वो फेल्ड हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपने इसको कढ़ाई से रिमूव करना है। इस तरीके से मैंने इसको एक डिश में निकाल दिया और कलर बहुत ही शानदार लग रहा है इसका। आप देख सकते हो कलर कितना अच्छा लग रहा है। उसके बाद दोस्तों जो अब दोस्तों मैंने Dragon Roll के लिए जो पतरा मारा था वो मैंने एक टेबल में फैला दिया है और दो स्पून मैं इसमें जो Stuffing के लिए मैंने मसाला भुना था वो डाल दूंगा। उसके बाद दोस्तों मैं इसको फोल्ड करना शुरू करूंगा। ये मैंने एक साइड से फोल्ड कर दिया है। अब दोस्तों दूसरी साइड से इस तरीके से आपने फोल्ड कर देना है, इस तरीके से फोल्ड कर देना है। यहाँ पे दोस्तों ध्यान रखें, इसको फोल्ड करते समय ये बिल्कुल टाइट होना चाहिए, ज़्यादा ढीला ना हो। और जो हमने बैटन का मसाला बनाया था उसे थोड़ा बचा लेना और यहाँ पे इस तरीके से लगा देना ताकि ये बिल्कुल चिपक जाएगा, इसके अंदर तेल नहीं जाएगा। इस तरीके से ये बन गया है। उसके बाद दोस्तों क्या करना है, आपके पास अगर ब्रेड क्रम्ब है तो आपने ब्रेड क्रम्ब डाल देना है एक प्लेट में।
ये मैंने ब्रेड क्रम्ब डाल दिया है। और जो मैंने Dragon Roll के लिए बैटन बनाया था उससे मैंने थोड़ा सा बचा के रखा हुआ था, और आप भी बचा के रख सकते हो या दोबारा भी बना सकते हो। अगर आपके पास नहीं बचता है तो आप दोबारा बना सकते हो। ये बिल्कुल मैंने वही बना के रखा हुआ है। तो आपने इसको उसमें थोड़ा सा डुबो लेना है और उसके बाद इसमें ब्रेड क्रम्स लगाने हैं। इस तरीके से ब्रेड क्रम्स लगाने हैं आपने, इससे बहुत ही क्रिस्पी और टेस्ट आएगा इसका। ये मैंने तेल गरम कर लिया है एक फ्राई पान में, और अब जो मैंने Dragon Roll बनाए हैं ये मैंने डाल दिया है एक Dragon Roll. इसको हल्का हल्का इसको फ्राई करूँगा, एक एक करके डालूँगा मैं इसमें। ये मैंने फ्राई कर दिया, देखो आप बिल्कुल देख सकते हो इसका जो कलर है ना वो बिल्कुल गोल्डन और वाइट कलर आया हुआ। ये देखो, और एक बहुत ही क्रिस्पी होगा खाने में, बहुत ही मज़ा आएगा आपको। आप इस रेसिपी को ट्राई करोगे तो। ये मैंने प्लाटिंग कर दी है, प्लाटिंग भी दिखाऊंगा आपको दूसरी वीडियो में। इस तरीके से आपने प्लाटिंग जो की होगी उस पर रखना है आपने इस Dragon Roll को जो आपने बनाया है। और इसको आप Chilly sauce के साथ, टमाटो सॉस के साथ, किसी भी सॉस के साथ आप ले सकते हो, या आपके पास पुदीना चटनी तो उसके साथ भी ले सकते हो। इस तरीके से मैंने थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए इसमें धनिया डाल दिया है।
Vegetable Dragon Roll दोस्तों तैयार हो गया है। थोड़ा सा इस पर हॉट गार्लिक सॉस को ऐड करूंगा। अगर आपके पास नहीं है तो आप चिली या टमाटर सॉस के साथ ले सकते हो। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि हम आपके लिए हर एक हफ्ते ऐसी वीडियो लाते रहें। मिलते दोस्तों दूसरी वीडियो में।